प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए इंडोनेशिया के बाली पहुँचे जहां उन्होंने खाद्य एवं उर्जा सुरक्षा पर आयोजित सत्र को संबोधित भी किया जी हां इससे पहले पीएम मोदी ने अमेरिका के राष्ट्रपती जो बाइडेन और फ्रांस के राष्ट्रपती इम्मैनुल मैक्रो से गर्म जोशी से मुलाकात की आपको बताते चले कि इस दौरान पीएम मोदी ने रूस और युक्रेन के बीच चल रहे युद्ध का भी जिक्र किया पीएम ने कहा कि बार-बार मैं कह रहा हूं युक्रेन में हो रहे हैं युद्ध को रोकने के लिए हमें कूटनिती के रास्ते पर लोटने का समाधान खोजना होगा पहले और दूसरे विश्व युद्ध ने दुनिया भर में कहर बर पाया जिसके बाद उस दौर के नेताओं ने शांती का मार्ग अपनाने की कोशिश की और अब हमारी बारी है इसके अलावा पियम मोदी ने G20 को प्रभावी नित्रित्व देने के लिए राष्टपती जोको विडोडो का अभिननदन भी किया उन्होंने कहा कि क्लाइमेट चेंज कोवीड महमारी यूकरेन का घटना करम और उससे जुड़ी वैश्विक समस्याओं ने मिलकर विश्वभर में तबाही मचाई है ग्लोबल सप्लाई चें तहस नहस हो गई है और दुनिया भर में रोजमर्रा की जरूरी चीजों की सप्लाई का संकट लगातार बना हुआ है अब यह समस्या किसी एक या दो देश के लिए नहीं बलकि हर देश के गरीब नागरिकों के लिए एक बड़ी चुनौती है जो लोग पहले से ही रोजमर्रा के जीवन से जूज रहे थे वो अब दोहरी मार नहीं छेल सकते इसलिए हमें इस बात को सुईकार करने से जरा सावी संकोच नहीं करना चाहिए यूएन जैसी मल्टी लैटरल संस्थाओं के साथ साथ हम सभी इन में उपयुक्त रिफॉर्म करने में और सफल रहे हैं ऐसे में आज G20 से दुनिया को अधि उम्मीदे हैं उन्होंने कहा कि ये समय की मांग है कि हम विश्व में शांती सद भाव और सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए ठोस और सामोही कदम उठाए मुझे विश्वास है कि अगले साल जब G20 बुद्ध और गांधी की पवित्र भूमी में मिलेगा तब हम सभी सहमत होकर विश्व को एक मजबूत शांती संदेश देंगे आपको बता दे कि सोमवार को पीएम नरिंद्र मोदी G20 शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए इंडोनेशिया के बाली पहुँचे थे इस G20 शिखर सम्मेलन में भारत, चीन और अमेरिका समीत अन्य कई देशों के रास्ट्रा ध्यक्ष भी शामिल हो रहे हैं खबरों की माने तो प्रधान मंत्री मोदी लगभग 45 घंटे बाली में रुखने वाले हैं और इस दौरान वह 20 कार्यक्रमों में शिर्कत करेंगे साथ ही दुनिया भर के 10 वैश्विक नेताओं से दुई पक्षिये मुलाकात भी करेंगे सूत्रों का कहना है कि प्रधान मंत्री मोदी अपने बिरिश शेडियूल से कुछ समय निकाल कर इंडोनेशिया में रह रहे हैं भारतिये प्रवासियों को भी संबोधित करेंगे ब्योरो रिपोर्ट निउस्वाल इंडिया